वन विभाग की टीम ने TISRI से बिक्री किए जा रहे हिरण के मांस को जब्त किया है। हालाँकि इस दौरान मांस बिक्री कर रहे लोग मौके से भाग निकले। मामला प्रखंड के बरईपाट गाँव का है। मिली जानकारी के अनुसार वन प्रक्षेत्र पदाधिकारी गांवा अनिल कुमार को बरईपाट में कथित लोगों द्वारा जंगली हिरण का शिकार कर उसके मांस का बंटवारा करने की गुप्त सूचना मिली थी। वनपाल अमर विश्वकर्मा ने बताया कि सूचना के आधार पर TISRI वन विभाग की पूरी टीम उक्त लोकेशन पर पहुंचकर खोजबीन करने लगी, जहाँ एक व्यक्ति सफेद रंग की बाल्टी में ढककर कुछ रखा था। वनकर्मी जब तक कुछ भी अंदाजा लगाते तब तक वह आदमी उक्त बाल्टी को वहीं छोड़कर भागने लगा। इस दौरान वनकर्मियों ने उसका पीछा भी किया, लेकिन वह भाग निकला, जिसके बाद आसपास के लोगों से पूछताछ कर उस व्यक्ति का पता लगाया गया। वहीं बाल्टी को खोलकर देखा गया तो उसमें हिरण का मांस रखा हुआ था। वन विभाग द्वारा मामले में उचित कानूनी कार्रवाई की प्रक्रिया प्रारंभ की जा चुकी है। वहीं जब्त मांस को जाँच के लिए देहरादून भेजा जा रहा है। टीम में वनपाल अमर विश्वकर्मा, अशोक कुमार, दिनेश दास, रविश कुमार, पवन चौधरी, बमशंकर वर्मा आदि शामिल थे।
वन क्षेत्र पदाधिकारी जी को सूचना मिला था कि बराईपाट जंगल बराईपाट के माने गाँव में हिरन का माने शिकार करके और उसके मांस की बिक्री की जा रही है। तत्क्षण हम लोग एक टीम बनाए और टीम बना करके बराईपाट का माने गाँव में हम लोग पहुँचे। वहाँ जब पहुँचे तो जिस लोकेशन की बात थी उस लोकेशन में आसपास के गाँव घर के आसपास हम लोग ढूँढने लगे। तो वहाँ एक आदमी सफ़ेद बाल्टी में, बाल्टी देख सकते हैं, सफ़ेद बाल्टी में लेके खड़ा था ये बाल्टी को। लेकिन हम लोग को अंदाज़ा नहीं लगा, हम लोग उसके आसपास में खोजने लगे, तब तक वो आदमी भागने लगा। भागने लगा तो हम लोग को शक लगा, उसके पीछे हम लोग भी भागे, है ना। लेकिन वो तब तक काफ़ी दूर भाग चुका था और उसको हम लोग पकड़ नहीं पाए। आसपास के लोगों से पता किया नाम कौन था और इस बाल्टी को जब खोल के देखे तो इसमें देखे मांस था। तो उन लोगों ने बताया कि ये मांस जो है हिरन का है। तो हम लोग ये मांस को जब्त करके लेते आए और यहाँ के जो वेटनरी डॉक्टर हैं उनसे सील करवा दिया और इसको अगर अग्रतर जाँच के लिए हाँ देहरादून भेजा जा रहा है।